हेलो नमस्कार बच्चों, आप सबों का स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point। मैं Pradeep sir. आज हम भाषा मंजरी कक्षा सेवन की पाठ्य पुस्तक का आ, लेकर आज का क्लास हम शुरू कर रहे हैं। तो आज का टॉपिक है वरदान का फेर। देखें कि वरदान का फेर कहानी में क्या लिखा है, आज उसी की आज हम चर्चा करेंगे। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो अभी subscribe कर लें और bell icon को ऑन कर लें, क्योंकि मैं प्रत्येक दिन नए नए टॉपिक लेकर आपके साथ आता हूं। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप अच्छी तरह से पढ़ाई करना चाह रहे हैं तो हमारे चैनल को subscribe करें। तो देख रहे बच्चों, यहाँ आपका पार्ट सत्रह वरदान का फेर, इसके राइटर कौन है? राधा कृष्ण। ये एक बहुत ही हास्य और हंसने और मजाक वाली ये कहानी है। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि कहानी को अच्छी तरह समझें और देखें कि वरदान का फेर कैसे कैसे एक दूसरे के साथ शेयर हो जाता है, जो कि काफ़ी नुकसान होता है और कहानी को पढ़ते हुए हंसी भी आती है। तो चलिए देखते हैं। कहता है कि महात्मा बुद्धदेव के जन्म के पूर्व ही एक और महात्मा बुद्धदेव पैदा हो गए। यानी बुद्धदेव जन्म के पूर्व ही एक बुद्धदेव नाम का एक व्यक्ति जन्म ले लिया और इनका पहला नाम था कुष्मांड सेन। तो कपिल वस्तु नगर में जन्म लिए थे कौन? बुद्धदेव। लेकिन इनका जन्म कहाँ हुआ था? कपाल वस्तु में हुआ था। बात को समझिएगा। और बुद्धदेव की भांति ये राज परिवार में पैदा हुए थे, लेकिन इनके बाप राज नहीं चाहते थे। यानी बुद्धदेव की भांति, यानी बुद्धदेव की तरह ये कैसे परिवार में जन्म लिए? राज परिवार में पैदा हुए थे, लेकिन इनके बाप जो थे वो राज नहीं चाहते थे। तो क्या चाहते हैं? देखिए, राजमिस्त्री का काम क्या करते थे? राजमिस्त्री <coughs> राजमिस्त्री काम का मतलब है कि ईटा वाला काम करता है और घर उर बनाते हैं। ऐसे राज ऐसे लोगों को क्या कहते हैं? राजमिस्त्री कहते हैं। तो दुनिया में सबके माता पिता मर जाते हैं, इसलिए एक दिन इनके भी बाप मर गए और इनकी माँ भी उन्हीं के साथ जलकर सती हो गई। किनके? बुद्धदेव के माता पिता जलकर उसी के साथ वो वो भी गंगा को प्राप्त हो गए। आइए देखते हैं और कहानी में क्या कहा रहा। बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है बच्चों, ध्यान से इसे देखें और समझें। अपने माँ बाप के मर जाने से कुष्मांड जी धरती पर लोट पोट कर खूब रोए। जब उसके माता पिता मर गए तो उसे दुख होगा ना, तो इसको देखकर वो काफी लोट पोट कर रोने लगे। और जब रोने कलपने से भी इनका मिजाज ठंडा नहीं हुआ, तब घर से बाहर निकलकर पागल की तरह घूमने लगे। तो रोने से देखिए बच्चों क्या होता है, जब कुछ घटना घट ही जाती है तो रोने से तो कुछ नहीं होता है, लेकिन बच्चे का मन है वो रोने लगा।
और क्या होता है, लौट कर घर जाते तक नहीं, और अगर घर में जाते भी तो वहाँ खाने पीने के लिए कुछ नहीं था। यानी बुद्धदेव के घर में कुछ खाने का चीज़ नहीं था, उसे काफ़ी दिक्कत होने लगा। अब देखिए क्या होता है, बाप तो मरने के बाद इनके लिए एक करनी छोड़ गए। करनी समझते हैं ना, जो कि ईटा और सामान में जो काम करता है, बालू ईटा का, उसी को करनी कहते हैं। और उसके बाद क्या कहता है, और माँ भंडार घर में एक खाली भांड रख गई थी। बात को समझिएगा। और यह करनी और भांड किसी तरह भी खाना बड़ा कठिन था। अब करनी को कैसे खाएगा और भांड को कैसे खाएगा, ये तो बड़ा मुश्किल वाली बात है। तो इसी के घर में यही था। तो क्या कहता है, इसलिए उन्होंने अपने आप को बिल्कुल भगवान के भरोसे छोड़ दिया। अब वो कहा जो करेगा मेरा भगवान ही करेगा। देखते हैं ना, जब किसी के साथ कोई घटना होता है, कहता है ये करे सीताराम राधेश्याम, कहता है ना, जो करे भगवान ही करे, हो वही कहता था। और दर ब दर घूमने लगा, किसी ने कुछ दे दिया तो खा लिया और नहीं तो चुप के सो रहे थे। तो पनही और पगड़ी से कोई सरोकार नहीं, एक फटी लंगोटी पहने जिसके द्वार पर पहुंच जाते वही साधु समझकर इनके चरणों पर लौट जाता था। कहने का मतलब है इसके पास देखिए कुछ तो है नहीं, वो फटा चिटा जो भी कपड़ा था उसको पहन के जाता था, तो आदमी इसको देख कर क्या कहता था, ये साधु है, उसको सेवा सत्कार करने लगता था। आइए उसके बाद क्या कहता देखें, ये किसी से बोलते चालते भी नहीं थे, लेकिन देखिए क्या करेंगे, ये अभागा व्यक्ति बन गया, किसी से बोलते नहीं थे। और इसी कारण लोगों का ख्याल हो गया था कि ये कोई पहुंचे हुए महात्मा है। देखिए जब ये किसी से जब बोलने नहीं लगा ना, तो आदमी खुद इसको सोचने लगा कि ये महात्मा है। तो इसी समय कुछ लोग इन्हें महात्मा बुद्धदेव कहने लगे। यानी इस तरह की बात को सुनते हुए आदमी ने क्या कहने लगा इसको, ये महात्मा है, ये बुद्धदेव कहने लगे। पीछे इनका यही नाम भी पड़ गया। अब जैसे ये महात्मा बुद्धदेव कहने लगा तो ये बात बुद्धदेव कहने लगा। तो एक दिन ये किसी बनिए के दरवाजे पर पहुंचे तो बनिए ने आओ भगत करके कहा, महात्मा जी। तो ये बुद्धदेव एक दिन एक बनिया के दरवाजे पर पहुंच जाता है। तो बनिया देखिए किस तरह का व्यक्ति होता है, उसने महात्मा जी को बहुत आदर सत्कार के साथ उसे बिठाया। तो बुद्धदेव का मिजाज उस दिन कुछ बमका हुआ था, यानी गुस्सा में था, भूख के मारे वो तड़प रहा था। और तड़क कर क्या करता है, बोले, तड़क कर क्या बोले, खबरदार मुझे महात्मा कहोगे तो मैं सिर तोड़ दूंगा, मैं बहुत मामूली आदमी हूँ। देखिए बुद्धदेव के मन में कितना किस तरह की भाव, गुस्सा तरह ये इस तरह विचार उसके मन में आ गया।
देखिए अब क्या कहता है कि जो आदमी साधुओं की सेवा करते हैं वे अपने मतलब से क्या करते हैं, अगर कोई मतलब ना हो तब साधु भूख के मर जाए। तो वो कहते हैं जब किसी को कोई मतलब हो तभी ना साधु का सेवा करेगा, तो वो कुछ ऐसे बोलने लगा। तो किसी का मतलब रहता है कि मुझे बिना परिश्रम के बेकुंठ मिल जाए, यानी मैं बिना परिश्रम का ही मैं मर जाऊं। तो कोई धन चाहता है, कोई लड़का चाहता है, कोई निरोग होना चाहता है, तो सबका अलग अलग सोच होता है। तो वह बनिया भी अपने मतलब से ही बुद्ध देव का खातिर करने लगा। अब देखिए वो क्या करने लगा, खातिर करने लगा। उसके बाद क्या होता है कि अपने दुकान पर बैठे बैठे बेफिक्री के मारे मुटाकर भिसिंड बन गया था, जैसे लगता है उसको कुछ काम नहीं है। देखो तो ऐसे लगे जैसे भूसे का ढेर और वही दुबला पतला किसी तरह से हो जाऊं। वो क्या सोच रहा था कि मैं मोटा हूँ तो दुबला पतला कैसे हो जाऊं। तो जब उसने देखा कि बुद्धदेव जी का मिजाज नहीं मिलता, तब उसने विनय से अपना काम निकाला, यानी आदर सत्कार से बहुत प्रेम भाव से बोलने लगा। बोला देखिए महाराज, बिगड़ने का काम नहीं। अब वो क्या कहते हैं, पहले क्रोध को थूक दीजिए तब मेरी बात सुनिए। अब देखिए बनिए के मन में किस तरह की भाव को पैदा होता है। अब क्या कहता है, महात्मा जी शांत होकर बोले, अच्छा मैं सुनता हूँ, बोलो क्या बोलते हो। अब वो कहते हैं, बनिया बोला, अगर दुनिया में केवल मैं अकेला आपको महात्मा जी कहता तो आप बिगड़ सकते थे, बिगड़ ही नहीं मार भी सकते थे, लेकिन आप देखिए दुनिया में हर कोई आपको महात्मा जी कहता है। देखिए बनिए ने किस तरह से महात्मा जी को अपने बस में कर लेता है। फिर जब सब कोई आपको महात्मा जी कहते ही हैं, तब केवल आपको अकेले विरोध करने से क्या होगा? कहता विरोध करने से आपका क्या होगा, सभी तो आपको महात्मा कह रहा है। आप जरूर महात्मा जी हैं, भला आपके महात्मा होने में क्या संदेह है। तो बनिए ने इस तरह बात को उससे पूछने लगा। लेकिन देखिए बुद्धदेव तो वो कुछ आदमी नहीं था, उसके माता पिता मर चुके थे, वो तो वैसे ही इधर उधर से लटपट कर रहे थे। लेकिन आदमी ने, बनिए ने उनको देखिए किस तरह से उसको अपने बस में करता है। तब बुद्धदेव जी की आंखें खुल गई, सोचने लगे जब सब लोग मुझे महात्मा जी कहते हैं तब मैं जरूर महात्मा ही हूँ। वो मन ही मन सोचने लगे। लेकिन तारीफ तो देखिए मुझे आज तक इसका पता भी नहीं था। लेकिन उसने मन में सोचने लगा कि देखो आज तक हमको मालूम ही नहीं था कि हम साधु हैं, मैं सचमुच कोई महात्मा हूँ, अपने आप को वो सोचने लगा। अब देखिए वो क्या कहता है, बात को समझिए, बहुत ही अच्छी कहानी है और इसको देखें, समझें और आनंद उठाएं। बच्चों पढ़ेंगे तभी तो ना आप सीखेंगे।
क्या कहता है, बनिए से पूछा, खैर तुम कहते ही हो तो मैं महात्मा ही मालूम होता हूँ। देखिए अपने आप से, देखिए अपने पर विश्वास नहीं है, लेकिन जरा मुझे यह बताना कि अब मैं क्या करूं। देखिए बनिए से पूछता है, जब आप महात्मा हैं तो आपको अकल होना चाहिए, लेकिन वो नहीं है उस तरह का, तो उसको क्या होता है, वो फिर पूछता है अच्छा हम क्या करेंगे बताइए तो आप। तो बनिया फौरन उनके पैर पर गिर पड़ा, हाथ जोड़कर बोला, महाराज आप मुझे यही वरदान दें कि मैं कुछ दुबला हो जाऊं। इसमें कोई संदेह नहीं कि बुद्धदेव जी महात्मा होने से पहले, बहुत पहले ही दुबला होने की दवा जानते थे। बोले तुम मन महसूस कर सिर्फ पंद्रह दिन तक उपवास कर जाओ। देखिए वो क्या कहता है कि जब कोई भी व्यक्ति भूखे रहेगा तो वो दुबला पतला होगा ही ना। तब क्या कहते हैं, भगवान चाहेगा तो तुम इतने ही दुबले पतले हो जाओगे कि चलना फिरना भी कठिन हो जाएगा। उसको ऐसा ऐसा वरदान दे दिया। अब देखिए क्या होता है, बनिए ने वरदान पाकर पुनः बुद्धदेव जी को प्रणाम किया, खूब भरपेट तर माल खिलाया और मन ही मन खुश होने लगा। बुद्धदेव जी पूरा खुश होने लगा कि हमको तो मनचाहा खाना मिल रहा है ना। इधर बुद्धदेव जी भी कम प्रसन्न नहीं थे। पहली खुशी तो यह थी कि अपने अनजाने में ही महात्मा हो गए। और देखिए अनजाने में महात्मा हो गए, सब उसको झूठे कहने लगा कि महात्मा कह रहा है, तो महात्मा हो गया। अब देखिए क्या कहता है, आगे देखा जाए, बहुत ही अच्छी इंटरेस्टिंग कहानी है, देखें समझें। तो दूसरी खुशी थी कि वरदान दे सकते थे, यानी अब वो कहने लगा कि हमको वरदान वरदान दीजिए, बनिया कहने लगा। तो तीसरी और बड़ी खुशी यह थी कि आज खूब छाँक कर तरमाल पर हाथ फेरा था, यानी वो किस तरह से आज वो मालामाल होने वाला था। तो बुद्धदेव जी सोचने लगा, अब तो मैं महात्मा हो ही गया, इसमें कोई शक सुबह नहीं। खैर कहो कि मुझे पहले ही यह खबर लग गई है कि मैं महात्मा हो गया हूँ। भगवान बेचारे बनिए राम का युग युग जिलावे। बच्चों आज हम पेज 122 तक आपको ये कहानी को सुनाए, आपको कैसा लगा? अगर इसका आगे भी कहानी बची हुई है, अगर आपको इस तरह कहानी को पसंद आ रहा है तो कमेंट अवश्य करेंगे। मैं इसका नेक्स्ट पार्ट भी आपको नेक्स्ट पेज में जो आपका कहानी बचा हुआ उसको भी बताएंगे। चलिए कुछ क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। बच्चों देख रहे हैं आपका क्वेश्चन है कि महात्मा बुद्धदेव और महात्मा बुद्धदेव में क्या अंतर बताया गया है, फर्स्ट क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, माता पिता की मृत्यु के बाद कुष्मांड सेन के दिन किस प्रकार बीतने लगे, दूसरा क्वेश्चन हो गया। ये तीसरा क्वेश्चन है, बुद्धदेव को कब अनुभव हुआ कि वो महात्मा बन गए। 122 पेज तक जो हमने पढ़े अभी, तो उसका तीन क्वेश्चन सर अभी हम करवा रहे हैं। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है आप इसे अच्छी तरह से पढ़ें और समझें।
आप देख रहे हैं बच्चों, ये पाठ से हम बता रहे हैं, ये प्रश्न संख्या एक, महात्मा बुद्धदेव और बुद्धदेव में क्या अंतर बताया गया। बुद्धदेव है, ये बुद्धदेव है, दोनों में अंतर है। तो उत्तर क्या होगा? महात्मा बुद्धदेव के जन्म के पूर्व ही महात्मा बुद्धदेव पैदा हुए थे। इनका जन्म कपिल वस्तु नगर में नहीं, कपाल वस्तु में हुआ था। यही दोनों में ये अंतर था। अंतर लिखना कि बुद्धदेव और बुद्धदेव में क्या अंतर है। तो बुद्धदेव का जन्म कहाँ हुआ था? कपिल वस्तु में हुआ था। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो कपाल वस्तु में हुआ था। यही इसका अंतर लिखना है। आइए उसका देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है, और इसको अच्छी तरह से समझें बच्चों। और अगर आप और चाहते हैं अच्छी तरह से इसको बनाने के लिए, तो अच्छी तरह बना के भी क्वेश्चन आंसर को आप लिख सकते हैं। दो नंबर में है, माता पिता की मृत्यु के बाद कुष्मांड सेन के दिन किस प्रकार बीतने लगे? तो आंसर लिखेंगे, माता पिता की मृत्यु के बाद कुष्मांड जी खूब रोए, धरती पर लोट पोट होकर रोए, पागल की तरह घूमने लगे, घर नहीं जाते थे, खाना पीना त्याग दिया, पनही पगड़ी से कोई सरोकार नहीं, उनका दिन फटे हालों में बीतने लगा। तो ऐसा ऐसा उसकी घटना के बारे में लिखना है। इसको और अच्छी तरह से आप सजा के भी लिख सकते हैं। आइए तीन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं क्या दिया है। तीन नंबर क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि बुद्धदेव बुद्धदेव को कब अनुभव हुआ कि वे महात्मा बन गए हैं। <coughs> आंसर क्या लिखेंगे बच्चों? जब बनिए ने उन्हें बताया कि आपको सब लोग, यानी आपको सब लोग क्या कहते हैं, महात्मा कहते हैं, तो उनकी दशा ही ऐसी थी, यानी साधु की तरह थी कि वह एक साधु हो गया, तब उन्हें एहसास हुआ कि वे महात्मा बन गए। तो इस तरह बच्चों आपको हम सरल भाषा में लिखें। अगर आपको और इस तरह आप अच्छी तरह से लिखना चाहते हैं तो कहानी को पढ़ें और लिखें और अच्छी तरह से समझें। इसका अगर नेक्स्ट पार्ट भी आपको चाहिए तो आप कमेंट अवश्य करेंगे, तो मैं आपको पुनः इनका शेष भाग अच्छी तरह से समझा के आपके साथ क्वेश्चन आंसर का शेयर करूंगा। उम्मीद है आपको अच्छी तरह ये video समझ में आ गया होगा और आज का क्लास अच्छा रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching my video.